गाईज मुझे लगता है कि अभी भी बहुत से रेविट लवर भाई बहन ऐसे हैं जिन्हें इस बात को लेकर काफी confusion बना हुआ है कि उनकी pregnant रेविट बच्चे कब देगी या फिर देगी ही नहीं मुझे इस भाई का कमेंट आया हुआ है कि ब्रो मेरी मादा खरगोस घोसला बना लिया है पर बच्चे नहीं दे रही है क्यों और इस भाई का कमेंट है कि सर मैंने अपनी मादा खरगोस का मीटिंग करवा दिया है लेकिन अभी तक बच्चे नहीं दिये हैं और इस sister का कमेंट है कि सर मैंने अपने खरगोष का मीटिंग करवाया था एक कईश दिन हो गया है वो नेस्टिंग कर रही है पर बच्चे कब देगी तो गाईज आज हम लोग इस वीडियो में इसी कनफ्यूजन को दूर करेंगे और जानेंगे कि प्रेगनेंट खरगोष के बच्चे देने का टाइम कब होता है और बच्चे घोसला बनाने के बाद कितने दिन में देती है तो गाईज वीडियो को पूरा जरूर देखना जिससे आपका सारा कनफ्यूजन आसानी से दूर हो सक नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आरके मौरिया और आप देख रहे हैं आरके पेट रैविट एंड इनिमल्स दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर मेरे दिल से हर्दिक स्वागत है गाईज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सारी क् या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बिल आइकन प्रेस करके आल पर कर लीजिए जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे क्योंकि गाईज मैं रैविट से रिलेटेड वीडियो जही बनाता ह यह जानने से पहले हमें यह जानना जरूरी है कि हमें अपनी मादा खर्गोस का मीटिंग करवा देने के बाद किन-किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है नमबर वन वेट करना और सब्र करना गाईज अभी बहुत से रैविट लबर भाई बहें जो नए हैं वो अपनी मादा खर्गोस बच्चे कब देगी जबकि उन्हें इस बात का भी ध्यान नहीं होता है कि अभी उसका प्रेग्नेंसी पीरियट 20 या 25 दिन का ही हुआ है जबकि गाईज आप सबको तो बहुत अच्छे से पता ही है कि मादा खर्गोस 39 से 32 दिन में ही बच्चों को डिलीवर करती है फिर वो आपके उतावले होने पर या जल्दबाजी करने पर बच्चे कैसे दे सकती है नमबर टू घोसला बनाने के बाद की टेंसन गाईज बहुत सी मादा खर्गोस कभी कभी प्रेग्नेंट हो जाने के बाद एक हफते के बाद ही मुह में तिनके वगेरा रखकर गोसला बनाने लगती है फिर एक दो दिन बाद वो बंद कर देती है और फिर कुछ दिन बाद वो नेस्टिंग करने लगती है फिर नार्मल हो जाती है तो इसी में काफी सारे रैबिट लबर भाई बहन कन्फ्यूज हो जाते हैं कि वो कि वो नेस्टिंग तो कर रही है घोस इस बात का ध्यान रखना है कि जब आपकी मादा खरगोश ने मीटिंग किया है उस डेट को आपको याद रखना है और उसी डेट के हिसाब से 31 से 32 दिन का आपको बेट करना है वो 100% बच्चों को 32 दिन की प्रेगनेंसी पूरी हो जाने पर डिलीवर कर देगी और अगर आपक आपको डेट मालूम नहीं है तब भी आपको सिर्फ बेट करना है वो नेश्टिंग कर रही है ये सोचकर कि अब बच्चे ही देने वाली है आपको बहुत ज्यादा जल्दभाजी नहीं करना है और गाई जो बच्चे कब देगी इसका एक बेहतरीन किलियर साइन है कि जब खाना पिना बिल्कुल कम कर देगी और अपनी छाती से लगातार बाल निकालना इस्टार्ट कर देगी और बहुत ज्यादा पैर लंबे करके सोती हुई नजर आएगी तब आपको समझ जाना है कि अब आपकी मादा खरगोस बच्चे देने के बहुत ही करीब है ऐसे में इसकाल रही है और उसका मीटिंग करने का समय 32 दिन से भी ज़्यादा हो गया है या फिर 40 या 50 दिन या फिर 2 महिने तक तब आपको यह समझना है कि यो फाल्स प्रेगनेंसी का सिकार है और फेक नेस्टिंग कर रही है तो आपकी मादा खरगोस के प्रेगनेंट हो जाने के बाद उसके बच्चे देने तक आपको इन ही छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है और आपको बहुत ज्यादा जल्दवाजी नहीं करने है और गाईज वीडियो पसंद आने पर लाइक या उन चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और रैविट से रिलेटेड आपका को कोई भी डाउट हो तो आप हमें हमारे इस्टाग्राम पर डारिक्ट मैसेज कर सकते हैं हम आपके मैसेज का रिपलाई देने की आपकी हिल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे तो चलिए गाईज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ तब तक के लिए जाए हिंदे